Hello student, welcome back to my YouTube channel. अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले कर लीजिए। तो स्टूडेंट्स, हमने जो पिछला वीडियो था उसमें हमने आपसे बात की थी cell disruption methods. Cell disruption यानी कि अगर आपको स्टडी करनी है कोई भी चीज़ की, अगर आपको स्टडी करनी है सेल के भीतर, तो क्या है उसमें से आपको कोई चीज़ निकालनी पड़ेगी और निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसको सेल को ब्रेक डाउन करना पड़ेगा या तोड़ना पड़ेगा, ठीक है, जिससे कि आपको जो अंदर का मटेरियल है वो बाहर निकल के आ जाए। तो इसके कुछ मैकेनिकल और नॉन मैकेनिकल जो है वो चार्ट के द्वारा मैंने आपको बताए। इसमें आपको एल्कली जो है एसिड के द्वारा या फिर डिटर्जेंट के द्वारा वो भी हम बता चुके हैं। तो अगला हमारा जो है मेथड है वो है enzymatic treatment, वहीं से हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो the second category of non mechanical cell disruption is enzymatic method. तो ये भी एक प्रकार का नॉन मैकेनिकल cell disruption है। मैकेनिकल वो है जिसमें हमको क्या है काम करना पड़ेगा या कोई यंत्र लेना पड़ेगा, ठीक है, लेकिन हमको कोई ज़्यादा एफोर्ट नहीं लगाना पड़ रहा है, यानी कोई केमिकल हम डाल रहे हैं और वो सिंपली केमिकल ही सेल को क्या है बस्ट कर रहा है, उसको डाइजेस्ट कर रहा है या फिर उसको डिसरप्ट कर रहा है। तो ऐसा मेथड नॉन मैकेनिकल होगा। तो एंजाइम अगर हम डाल रहे हैं तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये नॉन मैकेनिकल है, ठीक है। Cellulase is popularly known to digest the cellulose present in the plant cell wall. By exploiting this property of enzyme, one can apply this enzyme on the surface of plant cell and incubate for some time. After desired incubation time, one can observe the partially digested cell wall. This allows the disintegration of cell wall and releases internal subcellular organelles and other biomolecules including proteins to come out of the plant cell. सबसे पहला enzymatic treatment में जो एग्जाम्पल हमारे सामने आया है वो है सेलुलेज का, जिसे अगर आपको प्लांट सेल की स्टडी करनी है तो सेलुलेज जो होता है ये प्लांट सेल जो होती है उसको डाइजेस्ट कर जाता है। अब क्या है, आप इसको डालिए, डालने के बाद में आप उसको थोड़ा सा इंक्यूबेशन दे दीजिए, उसके बाद में सेल डाइजेस्ट हो जाएगी और अंदर जो कुछ भी माल मटेरियल होगा वो बाहर निकल के आ जाएगा। तो एक एंजाइम जो है वो क्या हो गया है, सेलुलेज हो गया है। इसी हिसाब से और भी एंजाइम्स हैं, जैसे पेक्टिनेज है, जाइलिनेज है, काइटिनेज है, ये भी एंजाइम्स हैं जो कि सेल को डिस्टर्ब करते हैं, यीस्ट सेल में करते हैं और फंगाई सेल में करते हैं।
तो अब एक स्पेशल जो है लाइसोजाइम की बात करते हैं। तो लाइसोजाइम जो है ये इंपॉर्टेंट है, ये भी सेल को क्या करेगा, डिसरप्ट करेगा, ठीक है। तो ये किसको, कौन की सेल को डिसरप्ट करेगा, ये ग्राम पॉजिटिव जो बैक्टीरिया होते हैं उनकी सेल को क्या है, ये डिसरप्ट करेगा। लाइसोजाइम करता क्या है, लाइसोजाइम जो है हाइड्रोलाइज कर देता है beta one four glycosidic bonds को, किसमें, बैक्टीरियल सेल वॉल की को। तो कई जो एग्जाम्स हैं एफ एस ओ की या फिर जो केमिस्ट्री की जो एग्जाम्स हैं, केमिस्ट्री के एग्जाम्स हैं, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया है कई बार कि जो लाइसोजाइम होता है वो कौन से बॉन्ड को ब्रेक करता है। तो हम बोलेंगे कि beta one four glycosidic bond को करता है। ये भी पूछा गया है कि ये कौन सा जो है सेल वॉल है उसको डिसरप्ट करता है, तो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया को। तो इसलिए ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट ज्यादा हो जाता है। इसी प्रकार से जाइमोलेज और होता है, वो क्या करता है, डिग्रेडेशन करता है यीस्ट की सेल वॉल को। अब देखिए अगर इसके इफेक्ट को देखते हैं तो ये सेल है और सेल में क्या है, एंजाइम डाला आपने, तो ये सबसे पहले एंजाइम सेल वॉल पर ऐसे लग जाएगा। फिर जब आप इसको इंक्यूबेशन देंगे, अभी अटैच हो गया है, अटैच होने के बाद में इंक्यूबेशन देंगे, तो इंक्यूबेशन देने के बाद में ये क्या है, इंक्यूबेशन के टाइम पर अपने जो सब्सटेंसेस हैं उनको रिलीज करेंगे। इंक्यूबेशन टाइम के दौरान ये रिलीज करने के साथ जब ये रिलीज करेंगे तो ये सेल वॉल क्या हो जाएगी, डिस्टर्ब हो जाएगी। अब फिर अंदर जब ये सेल डिस्टर्ब हुई है उसके बाद में आपको क्या मिलेगा, उसके बाद में आपको मिलेगा जो भी मटेरियल है वो मिलेगा। तो पहले नॉर्मल सेल थी, उस पर क्या डाले गए, एंजाइम्स डाले गए, और उन्होंने क्या है, सेल को क्या किया है, अटैच किया है, इंक्यूबेशन दिया। इंक्यूबेशन देने के बाद में जो है सेल में जो मटेरियल था वो बाहर आ गया है। However, chemical digestion has certain limitations like cost of downstream processing. तो डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग क्या होती है इसके बारे में हम अगला जो मतलब चैप्टर है उसमें पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसमें क्या है, जब आप केमिकल डाइजेशन करते हैं तो आपको डाउनस्ट्रीम प्रोसेस करनी पड़ती है, तो इस वजह से थोड़ा सा इसका जो कॉस्ट है वो क्या हो जाता है, ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि उसमें न्यूट्रलाइज करना पड़ता है।
पाँव की चप्पल
तो ये इस प्रकार से हो गया है, enzymatic treatment हो गया है। अब हम Osmotic Shock जो है ये भी एक मेथड है, ये भी एक नॉन मैकेनिकल मेथड होता है cell disruption करने का। This method this method is based on the principle of osmosis.
तो ये जो मेथड है, जो सेल को ब्रेक करने का मेथड है, सिंपली ये ऑस्मोसिस के ऊपर होता है। अब ऑस्मोसिस क्या होता है कि ऑस्मोसिस एक प्रोसेस होती है, ठीक है। उसमें क्या होता है कि कोई भी मेम्ब्रेन दी जाएगी, एक परमिएबल मेम्ब्रेन ली जा सकती है। परमिएबल मेम्ब्रेन क्या होती है? ऐसी मेम्ब्रेन जिसके आर पार में मॉलिक्यूल्स का क्या हो सकता है, ट्रांसपोर्टेशन हो सकता है, मॉलिक्यूल्स जो है आ जा सकते हैं, ठीक है। लेकिन परमिएबल मेम्ब्रेन जो होती है, ये सेलेक्टेड वाले जो होते हैं ना, उनको क्या करती है, ये सेलेक्टेड को जाने देती है और आने देती है। तो अब सेमी परमिएबल होती है, इसमें कुछ जो हिस्सा होता है वो क्या हो जाता है, थोड़ा सा आप जात। फुली परमिएबल नहीं चाहिए हमारे लिए कि उसमें सारा ही मटेरियल एक साथ में चला जाए, नहीं, सेलेक्ट करके जब जाएगा। तो ये प्रोसेस ऑस्मोसिस के प्रिंसिपल पर ये आधारित है। तो वाटर जो होता है वो फ्लो डाउन करता है कंसंट्रेशन ग्रेडियंट से, तो उससे क्या है, एरिया जो होता है हायर सॉल्यूट कंसंट्रेशन से, वो क्या करता है, इसका सेल को डिसरप्ट करता है। होता क्या है कि आपने क्या है, आपने डाल दिया उसको सेल को, आपने सेल को एक साथ ऐसे वातावरण में डाल दिया, वहां क्या हुआ है कि उसकी जो नॉर्मल कंडीशन है वो हट गई है। तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा कि सेल में जब नॉर्मल कंडीशन होंगे तो उसमें दिक्कत आएगी, या तो वो सेल श्रिंक होगी या फिर वो सेल जो है वो स्वेल होगी। तो इस प्रकार से तीन हमारे पास ऑस्मोसिस के क्या हो जाते हैं, सॉल्यूशंस हो जाते हैं। अगर आप हाइपरटोनिक सॉल्यूशन ले लेते हैं, यानी कि आप जो है ज्यादा कंसंट्रेशन वाटर का रखते हैं, तो अब क्या है, वो जब वाटर ज्यादा जाएगा तो एक्सोऑस्मोसिस के द्वारा सेल जो है वो रिप्लेस हो जाएगी, श्रिंक हो जाएगी। अगर आप आइसोटोनिक लेते हैं, यानी कि जैसी कंसंट्रेशन आपकी सेल की है वैसी ही कंडीशन जो है वो आपकी कैसी रही, उसकी वाटर की रही, तो उस कंडीशन में कोई कंडीशन नहीं रहेगी, सेल जो है नॉर्मल कंडीशन में रहेगी, ठीक है। ना तो कोई वाटर इधर जाएगा ना उधर आएगा, ना कोई शेप जो है चेंज होगी। लेकिन अगर आपने हाइपोटोनिक सॉल्यूशन यानी कि जो कंसंट्रेशन है वो कम है रख दिया, तो अब वाटर मॉलिक्यूल्स जो है वो सेल में फ्लो करेंगे, जिससे सेल जो होगी वो क्या हो जाएगी, स्वेल हो जाएगी। तो यहाँ क्या हो रहा था, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में यहाँ पर कंसंट्रेशन जो थी उसकी वजह से जो वाटर है वो आउटर जो है बाहर की साइड में गया, सेल में से निकल के गया है बाहर। तो सेल में से निकल करके गया है तो सेल में अंदर जब वाटर नहीं रहेगा तो सेल क्या हो जाएगी, श्रिंक जाएगी, सूख जाएगी। लेकिन यहां पर क्या हुआ है कि सेल के अंदर वाटर गया है, तो ऐसी कंडीशन में क्या है वो सूख फैलेगी। अगर वो ज्यादा फूलेगी तो वो फूलेगी तो एक टाइम पर वो क्या करेगी, बस्ट हो जाएगी।
ठीक है। तो इस प्रकार का जो है ये कंडीशन होती है, ये ऑस्मोसिस के द्वारा हम बस्ट हो जाएगी, सेल डिसरप्ट हो जाएगी। तो ये इसका मेथड हो जाता है। तो देखिए इसके तीनों एग्जांपल्स दिए हुए हैं। हाइपरटोनिक सॉल्यूशन है, एच टू ओ जो है बाहर आया है, जैसा मैंने बताया आपको एच टू क्या होगा, बाहर आ जाएगा, तो वाटर का लॉस हुआ, उस वजह से सेल जो है वो क्या हो गई, श्रिंक हो गई। अगर आइसोटोनिक की बात करते हैं तो जितना वाटर बाहर जाएगा उतना ही वाटर अंदर आ जाएगा, तो सेल में कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन अगर आपने हाइपोटोनिक ले लिया है तो हाइपोटोनिक कंडीशन में लेने पर सेल में वाटर जाएगा ही जाएगा, तो ऐसी कंडीशन में क्या हो जाएगी, सेल रप्चर हो जाएगी। तो ये थे नॉन मैकेनिकल मेथड। अब अगली वीडियो में हम आपसे बात करेंगे मैकेनिकल मेथड्स के बारे में। तो दोस्तों अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, हमारे साथ में बने रहिए। धन्यवाद।